Hi friends, later part of French Revolution दूसरा भाग है ये। पहले भाग में हमने नेपोलियन तक ला के छोड़ दिया था, अब नेपोलियन के बारे में पढ़ेंगे। ये वर्ल्ड हिस्ट्री का बहुत मज़ेदार आदमी है, बड़ा गजब इस तरीके इसने काम किया है। कहानी सुन के आपको बहुत मज़ा आएगा। हिटलर और नेपोलियन ये दो है ना, इनने यूरोप में बड़ा मज़ा लगाया। क्या हुआ क्या नहीं हुआ हम देख ले रहे हैं, पूरी फैक्ट भी मिलेंगे आपको, मज़ा भी आएगा, पीएससी में काम भी आएगा। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आंसर भी आपको समझ में आएंगे, मैं आंसर क्वेश्चन भी करवाऊंगा। स्टार्ट करते हैं। पिछली बार हमने ये बताया था कि अठारह सौ चार में नेपोलियन ने क्या किया था, खुद को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया था। उससे पहले की स्टोरी हमने सब देख ली थी कि प्रथम काउंसिल कैसे बना, क्या हुआ। अब हमको देखना ये था कि नेपोलियन बोनापार्टा जैसा आदमी जो कि एक द्वीप पे पैदा हुआ था, वो क्या करके फ्रांस का राजा बन गया। तो भैया इसकी बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, समझते हैं। नेपोलियन का पूरा नाम था नेपोलियन बोनापार्ट। इसका जन्म हुआ था कोर्सिको द्वीप में। कोर्सिको वहाँ पे एक द्वीप है जिस पे कब्जा किसका था, फ्रांस का। और ये ब्रिये के एक सैनिक स्कूल में पढ़ा था। और ब्रिये के सैनिक स्कूल में पढ़ के बहुत छोटी उम्र में ये सेकंड लेफ्टिनेंट के तौर पर सेना में हो गया भर्ती। अब जब ये सेना में भर्ती हो गया, कुछ दिन इसने काम वाम किया, उसके बाद अठारह सत्रह सौ बानवे में अंग्रेज़ों से लड़ाई हुई तूलो के बंदरगाह पे। और तूलो के बंदरगाह को इसने क्या किया, अंग्रेज़ों से छुड़ा लिया और कुछ और भी जगह उनसे क्या कर ली, लड़के जीत ली। तूलो, ये जो प्रक्रिया हुई इसको बोलते हैं तूलो की घटना। ये क्वेश्चन तीन नंबर में या छः नंबर में आ सकता है, आप समझ लो। फिर एक बार क्या हुआ, इसको क्या हुआ, मौके भी मिलते गए। फिर एक बार क्या हुआ, नेशनल कन्वेंशन, जिसको हम राष्ट्रीय सभा, मैंने पिछले आपको वीडियो में बताया था, राष्ट्रीय सभा के जो लोग थे उनको एक बार भीड़ ने घेर लिया और कुछ स्थिति ऐसी बन गई, लगता था कि इनमें से कुछ लोगों को भीड़ मार डालेगी, पर एंड टाइम पे पहुंच गया नेपोलियन। और नेपोलियन ने क्या किया, इन लोगों को बचा लिया। अब ये दो काम ऐसे बड़े-बड़े काम हो गए थे जो नेपोलियन के किरदार को उभार कर बाहर लेके आए। और फिर क्या हुआ कि इनका जो ब्रिगेडियर था बारह, वो हो गया खुश। तो उसने क्या किया, नेपोलियन का कर दिया प्रमोशन और उसको बना दी सेनापति। जब नेपोलियन सेनापति बना तो उसने इटली से लड़ाई लड़ी और इटली के राजा के साथ कैम्पोफोर्निया की संधि की। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। प्रमा पिरामिड का युद्ध लड़ा मिस्र से और वहाँ भी जीता।
ये दो युद्ध और जीत गया, पर क्या वो नील नदी की लड़ाई में जो कि उसने इंग्लैंड के साथ लड़ी थी उसमें वो हार भी गया था। पर एक लड़ाई हारा और बाकी लड़ाई वो क्या हुआ, जीता। उसका कद क्या हो गया था, बढ़ गया था। अब उसके पास पर्याप्त शक्ति आ गई थी, सेना थी उसके पास, अब लड़ाई लड़ने का अनुभव भी हो गया था और जनता उसकी बहादुरी के और सैन्य कौशल के किस्से भी सुन रही थी। जनता में हो गया तो वो हिट, और जनता में उसके प्रति क्या हो रहा था, आदर बढ़ गया था। और जब वो नील नदी का युद्ध के बाद और मिस्र के युद्ध के बाद फ्रांस में आया तो उसने स्थिति देखी कि फ्रांस की, फ्रांस में क्या चल रहा है, डायरेक्टरी का शासन चल रहा है और डायरेक्टरी वाले जो है ना वो भ्रष्ट हैं, वो शासन चलाने में असक्षम हैं और जनता ये चाह रही है कि ये डायरेक्टरी शासन वाले जितने लोग हैं ये क्या हो जाएं, ये हट जाएं। तो वो क्या बोलता है, वो ये बोलता है कि मैं सही समय पे आया हूँ, नाशपाती पक गई है। नाशपाती पक गई मतलब अब शासन की स्थिति ऐसी हो गई है कि इसको अब मैं चलाऊंगा, कि मैं सही समय पे आया हूँ, नाशपाती पक गई है। और उसने आके क्या किया, काउंसिल व्यवस्था चालू की और काउंसिल व्यवस्था में उसने बोला कि सत्रह सौ अंठानवे में मैं प्रथम काउंसिल हूँ। और अठारह सौ दो में क्या बोला कि मैं आजीवन अठा क्या रहूँगा, आजीवन प्रथम काउंसिल रहूँगा। और ये चार साल के अनुभव में अपने को समझ गया कि फ्रांस में कोई उसका प्रतिद्वंदी नहीं है या उसको कोई भी अब मात देने वाला यहाँ नहीं बचा है, उसके पास पर्याप्त शासन हो गया है। उसने क्या किया, अठारह सौ चार में अपने आप को क्या कर दिया, सम्राट घोषित कर दिया फ्रांस का, और ऐसे napoleon ka uday हुआ। अब वो ये बोल रहा है, जब वो राजगद्दी पे बैठा तो उसने एक बात और भी बोली कि मैंने फ्रांस के राजमुकुट को धूल में पड़ा पाया था और उसे मैंने तलवार के बल पर उठाया है। यानी कि जब वो छोटा सैनिक था तब क्रांति चल रही थी और राजतंत्र खत्म हो गया था, मतलब राजाओं का राजतंत्र क्या हो गया था, खत्म हो गया था और लोकतंत्र स्थापित हो गया था। और लोकतंत्र के स्थापित होने के बावजूद उसने वापस क्या किया, राजतंत्र स्थापित किया और राजा बना। तो कहीं ना कहीं उसकी ये बात काफ़ी हद तक ठीक भी लग रही थी कि मैंने फ्रांस के राजमुकुट को धूल में पड़ा पाया था, उसे मैंने तलवार के बल पर उठाया था। पर क्या ऐसा ही था कि नेपोलियन की सैन्य कौशल, उसकी काबिलियत, उसकी युद्ध लड़ने की क्षमता, उसकी बुद्धि ही केवल इसके लिए जिम्मेदार थी उसके राजा बनने के लिए, कि कुछ और भी बात थी? तो एक बात और विशेष थी और वो थी क्रांति, जो कि सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में हुई थी। क्योंकि नेपोलियन तो एक गरीब परिवार का था, कुलीन भी नहीं था और सेना में सेकंड लेफ्टिनेंट के पद से भर्ती हुआ था, तो वो राजा बन कैसे सकता है?
तो फिर राजा कैसे बना? क्या क्रांति की वजह से राजा बना? तो वो देखते हैं कैसे बना। तो क्रांति से पहले की स्थिति क्या थी उसको समझना पड़ेगा। क्रांति की पहले की स्थिति ये थी कि समाज में असमानता थी, कुलीन पादरी और राजा को विशेष अधिकार थे और फ्रांस में राजतंत्र स्थापित था। बड़े पद केवल कुलीनों को मिलते थे। तो जब बड़े पद केवल कुलीन को मिलते थे तो नेपोलियन को सेनापति या राजा का पद कैसे मिला? तो जब नेपोलियन छोटा था, सेकंड लेफ्टिनेंट के रूप में सेना में भर्ती हुआ था, उसी टाइम पे क्या हो गई? क्रांति हो गई। और फ्रांस की क्रांति होने में समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा निकल के बाहर आया। मतलब सब लोग बराबर हैं, सब लोग स्वतंत्र और हम सब भाई भाई हैं। इस क्रांति के इस भाव ने क्या किया? नेपोलियन को दे दिया मौका। तो नेपोलियन को मौका मिल गया। जब सब लोग बराबर थे और केवल कुलीनों के लिए बड़े पद आरक्षित नहीं हुए तो उसने अपना सैन्य कौशल दिखा के बड़े पद पे वो क्या हो गया, आ गया। और ऐसे करके कहीं ना कहीं क्रांति ने कुछ न कुछ स्थिति ऐसी बना दी कि नेपोलियन ने उस क्रांति की स्थिति का फायदा उठा के अपने सैन्य कौशल के बल पे क्या किया, राजा बनना तय कर लिया। तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि नेपोलियन क्रांति पुत्र था? ये कहाँ तक सही था? तो ये काफ़ी हद तक क्या था, सही था। पर नेपोलियन के बारे में एक और लाइन चलती है या एक और क्वेश्चन आता है, एक बार यूपीएससी में भी आया है कि नेपोलियन क्रांति पुत्र था परंतु उसने अपनी माँ की हत्या कर दी। अब क्रांति पुत्र था ये तो हम समझ गए कि कहीं ना कहीं क्रांति की स्थितियों ने ही उसको राजा बनने में मदद की थी, क्योंकि अगर क्रांति ना होती तो नेपोलियन छोटे ही पद पे बना रहता, भले ही उसमें कितना ही सैन्य कौशल और अनुभव था। क्रांति ने ही ऐसी स्थितियाँ निर्मित की थी कि कुलीनों के अलावा अन्य लोग भी क्या कर सकते थे, बड़े पद पे हो सकते थे आसीन। इसलिए क्या हुआ, नेपोलियन आसीन हो सका। पर जो दूसरी की लाइन जो है कि उसने अपनी माँ की हत्या कर दी, अर्थात ये कि कहीं ऐसा तो कोई काम नहीं कर दिया था नेपोलियन ने जिससे कि क्रांति से वो पैदा हुआ था और उसने क्रांति के ही जो उपलब्धि थी उनको ख़त्म कर दी थी। तो फिर हम उस, हमको इसके लिए ये देखना पड़ेगा कि नेपोलियन ने ऐसा क्या का काम किया था। तो देखते हैं नेपोलियन ने क्या काम किया था। एक बात ये तो पक्का है कि नेपोलियन बहुत महत्वाकांक्षी आदमी था, बड़ी बड़ी सोच और बड़ा बड़ा साम्राज्य बनाने वाला, प्लानिंग करने वाला आदमी था। उसने सबसे पहले राजा बनने के बाद नया बनाया संविधान, किसका, देश का। उसके बाद उसने पूरे देश को बांटा डिपार्टमेंट में, और डिपार्टमेंट में एक अधिकारी नियुक्त किया, किसको, प्रीफेट। उसको क्या बोलते थे, प्रीफेट नाम का एक अधिकारी नियुक्त किया। और वो सारे के सारे प्रीफेट जितने नियुक्त किए थे वो सब के सब किसको रिपोर्ट करते थे, नेपोलियन को रिपोर्ट करते थे। अर्थात उसने केंद्रीकृत किया किसको, राष्ट्र को। और उसने एक संहिता बनाई जिसे बोलते थे नेपोलियन कोड या नेपोलियन संहिता।
इस नेपोलियन ने इस संहिता को बनाने में केवल चार महीने का टाइम लिया और इसमें पांच हिस्से थे और पांचों हिस्सों में उसने क्या कि नए और पुराने कानूनों को मिला के एक संहिता बनाई। इसके पांच हिस्से कौन कौन से थे? दीवानी संहिता, दीवानी प्रक्रिया संहिता, दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और व्यावसायिक संहिता। ये पांच संहिता थे। और उसका खुद का कहना यह था कि मैंने जो संहिता बनाई है या मैंने जो कोड बनाया है या जो नियम कानूनों की एक किताब बनाई है वो इतनी इम्पोर्टेंट है कि मेरी संहिता मेरे युद्धों से ज़्यादा महत्वपूर्ण और चिरस्थायी होगी। उसने खुद ने कहा है ये, उसने खुद ने कहा। एक काम तो उसने ये किया। दूसरा क्या किया उसने, जनता को अपने पक्ष में लेने के लिए पोप से समझौता किया। आपको याद होगा क्रांति ने चर्च की समस्त शक्तियों को क्या कर दिया था, राष्ट्रीयकरण कर दिया था। ना तो चर्च सेना रख सकती थी, ना तो चर्च टैक्स लगा सकती थी, ना तो चर्च पादरियों की नियुक्ति कर सकती थी, कुछ नहीं कर सकती थी चर्च। पर उसने क्या किया, चूंकि पोप के विरोध में ही पोप को हटा दिया था तो जनता इस चीज़ को लेकर थोड़ी सी आक्रोशित थी, तो उसने जनता को अपने पक्ष में करने के लिए क्या किया, एक काम किया, पोप के साथ एक समझौता कर लिया। उस समझौते का नाम था कॉनकॉर्डॉट का समझौता। अब इस समझौते में क्या हुआ, सबसे पहले उसने ये किया कि कैथोलिक धर्म जिसको मानने वाले लोग फ्रांस में ज़्यादा थे उसको राजकीय धर्म घोषित कर दिया। दूसरा उसने किया कि जो पादरियों की नियुक्ति चर्च में होती थी वो अभी क्रांति के बाद से लोकतंत्र में शासन कर रहा था, उनकी नियुक्ति तो राज्य करेगा परंतु उनकी अनुशंसा पोप कर सकता, ऐसा एक क्या कर दिया, आदेश फरमान जारी कर दिया। और उसने ये भी बोला कि जो पोप है ना वो धार्मिक विवाद अगर होंगे तो उनको सुलझा सकता है और चर्च थोड़ी सी संपत्ति भी रख सकती है। यानी काफ़ी कुछ पुरानी जैसी स्थिति कर दी, कोई छाट काट छाट के स्थिति वही, पर अधिकार थोड़े से सीमित कर दी, पर वही के वही रखे। एक काम उसने ये भी किया। और दूसरे काम ये किया उसने कि नए सिरे से ऋण पत्र जारी किए और बैंक ऑफ फ्रांस बनाई। बैंक ऑफ फ्रांस को आदेश भी दिया कि आप उद्योगों को ऋण दोगे, और बैंक ऑफ फ्रांस को ये भी बोला कि आप शेयर भी जारी कर सकते हो। इससे क्या हुआ, पूंजीवाद को बढ़ावा मिला। पहले जो क्रांति से पहले जो चल रहा था राजतंत्र में, उसमें किसानों का जमीन के ऊपर अधिकार नहीं था। उसने किसानों को जमीन दी, उनको अधिकार दिया किसानी करने के लिए। एक नायाब तरीका उसने निकाला। कैसा? वो नया या नायाब तरीका ये था कि जिस भी देश से नेपोलियन युद्ध लड़ता था, अगर नेपोलियन युद्ध जीत जाता था तो युद्ध में लगे सारे पैसा उसी देश से वसूल लेता। इससे क्या हुआ? इससे ये हुआ कि देश की जनता के ऊपर टैक्स कम लगा, जनता खुश। और दूसरा काम उसने ये किया, आयात बंद किया, या कम कर दिया। विदेश से आने वाली जितनी भी चीज़ें थी उनका क्या किया, आयात थोड़ा सा कम कर दिया या बंद ही कर दिया ताकि लोकल इंडस्ट्री जो देश में लगी उनका माल बिके और इकोनॉमी अच्छे भी किए। आप देख रहे हो कितना शानदार। और उसने क्या किया, शिक्षा के क्षेत्र में उसने काम किया नेपोलियन, दो विद्यालय बनाए, पाठ्यपुस्तक विद्यालय मूलभूत के लिए और व्यावसायिक शिक्षा के लिए व्यावसायिक शिक्षा विद्यालय। उसने रिसर्च के लिए भी एक क्या यूनिवर्सिटी स्थापित की जिसको इंपीरियल यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस बोलते थे, पेरिस में बनवाई थी। और एक अवार्ड भी उसने घोषित किया कि लीजन ऑफ ऑनर अवार्ड भी हम क्या करेंगे, देंगे। और ये योग्यता के आधारित पे होगा, जात या वंशानुगत नहीं होगा। मतलब उसने कहीं ना कहीं विशेष लोग जो कि स्पेशल काम करने वाले थे उनके लिए एक लीजन ऑफ ऑनर अवार्ड क्या किया, घोषित किया, जो कि जात विशेष पे या कि पद विशेष के ऊपर निर्भर नहीं कर सकता था। नीचे से लेके ऊपर तक के सभी लोगों के लिए उसने क्या किया, ये किया। और जिसको ये लीजन ऑफ ऑनर अवार्ड मिलता था उसको वह विशेष व्यक्ति घोषित करता था। परंतु ये सब कामों के बीच में कुछ काम वो ऐसे कर गया जिससे जिस क्रांति से वह पैदा हुआ था या जिस क्रांति की स्थितियों के कारण वह राजा बन पाया था, उनको कहीं ना कहीं उसने क्या कर दिया, नकार दिया या बिगाड़ दिया या उनका उल्लंघन कर दिया। तो वो काम कौन-कौन से थे? उसने महिलाओं को काम का अधिकार नहीं दिया, जितनी महिलाएं काम करने वाली थी उनको हटा दिया और उनसे ये बोला कि आप केवल कहाँ रहेंगी, घर में रहेंगी। हड़ताल करने पे उसने रोक लगा दी, यूनियन पे उसने रोक लगा दी, तलाक कठिन कर दिए। यानी कहीं ना कहीं लोगों की स्वतंत्रता और समानता को क्या किया, ठेस पहुंचाई उसने। और क्रांति का मूलभूत सिद्धांत ही क्या था, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। तो कहीं ना कहीं स्वतंत्रता समानता को उसने क्या किया, बिगाड़ा। इटली और जर्मनी रियासतों के बहुत सारे हिस्से उसने जीते और जो बड़े हिस्से थे उनको काट छाट दिया। कई बार तो ऐसा था जो बड़े हिस्से थे उसमें एक जैसे लोग रहते थे, एक जैसी भाषा बोलते थे, उनको काट छाट दिया। मतलब इच्छाओं के विरुद्ध उसने राज्यों में क्या की, छोटा बड़ा किया, काट छाट की। तो कहीं ना कहीं जो लोगों के बीच में बंधुत्व का भाव था, भाईचारे का भाव था, उसका भी उसने क्या किया, उल्लंघन किया। यानी कि कहीं ना कहीं उसने क्रांति की जो मूलभूत भावना थी, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, उसका भी उल्लंघन किया। तो ऐसा क्यों लगता है कि उसने क्रांति पुत्र होकर क्रांति की हत्या कर दी? तो काफ़ी हद तक ये बात भी हिस्ट्री लिखने वाले या इतिहासवेत्ताओं की सही है कि नेपोलियन क्रांति पुत्र था, परंतु उसने अपनी माँ की हत्या कर दी। उसने और एक काम किया, अठारह सौ सात में रूस से टिलसिड की संधि की। टिलसिड की संधि में रूस से संधि करने के बाद उसने ये कहा कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ आप उसको मान्यता देंगे और मेरे किसी भी काम में ऑब्जेक्शन नहीं लेंगे, नहीं तो फिर मैं आप पे कर दूंगा हमला। तो रूस ने ये बात मान ली। रूस भी डरता था किससे, नेपोलियन से। पर ये सब लोग, जितने लोग यूरोप में नेपोलियन से डर रहे हैं, ये सब लोग मौका मिलते ही इकट्ठे होकर नेपोलियन पर कर देंगे हमला।
और नेपोलियन की बजा देंगे बैंड। अब नेपोलियन ने क्या किया, सबसे पहली बात, क्रांति ने राजतंत्र को हटाया था, राजतंत्र ले आई, राजतंत्र लेके आया। महिलाओं की स्वतंत्रता समानता खत्म कर दी, पोप को अधिकार दिया, यानी पोप का अधिकार तो किसने छीना था, क्रांति ने, तो मतलब उसने अवहेलना कर दी क्रांति। यूनियन हड़ताल तलाक उल्लंघन किया, मतलब स्वतंत्रता का हनन किया। विदेशों की इच्छा के विरुद्ध काट छाट की, मतलब बंधुत्व का बंधुत्व का भाव खत्म किया। और कैथोलिक धर्म को राजकीय धर्म घोषित करके उसने क्या कर दिया, जो कैथोलिक धर्म वाले नहीं थे उनके प्रति भेदभाव किया। यानी कहीं ना कहीं इसने बहुत सारे काम ऐसे कर दिए थे जो कि क्रांति विरोधी थे या क्रांति से निकल के आए थे, तो इसलिए भी इसको क्या कहा जाता है, क्रांति हंता या माँ की हत्या करने वाला। तो ये बात सिद्ध हो गई। अब देखते हैं ये स्पेन का गृह युद्ध। एक और बार बार बोलते हैं कि नेपोलियन के लिए स्पेन क्या हो गया था, नासूर बन गया था। नासूर मतलब जो कभी ना ठीक होने वाला फोड़ा, जो बार बार रिश्ते रहता था। तो इसकी स्टोरी और समझ लेते कि आखिर ऐसा हो क्या गया था स्पेन में। स्पेन क्या राष्ट्रवादी देश है। राष्ट्रवादी मतलब पूरी जनता अपने देश के राजा और अपने देश को चाहने वाली जनता थी वहाँ। नेपोलियन ने स्पेन को चमकाया कि भाई देखो, मैं यूरोप का राजा हूँ, सब जगह मेरी चल रही है, तुम्हारे इधर भी मेरी ही चलेगी। तो वहाँ के राजा ने मान ली, ठीक भाई तुम्हारी चलेगी, कोई बात नहीं। पर क्या हुआ, स्पेन में जो राज परिवार था उसमें गद्दी को लेकर बड़ी खींचातानी हो रही थी कि राजा कौन बनेगा। स्पेन में ये जो खींचातानी हो रही थी इसका फायदा उठा लिया किसने, नेपोलियन ने। और नेपोलियन ने अपने भाई की बात में लग के 1808 में स्पेन पे कर लिए कब्जा और अपने भाई जोसेफ बोनापार्ट को वहाँ बना दिए क्या, राजा। अब जैसे ही ये राजा बना तो पूरी जनता हो गई गुस्सा। जनता का आक्रोश किसके प्रति बढ़ गया, नेपोलियन बोनापार्टा के विरोध में कि ये तो गलत किए, जब हम आपके हर आदेश का पालन कर रहे थे तो हमारे राजा को आपने क्यों हटाया। और स्पेशली जो राजकुमार था जिसको राजगद्दी मिलने वाली थी, फर्नी फर्डिनेंड, उसने तो क्या किया, जनता को भड़काया बहुत, और जनता भड़क भी गई। और जनता ने क्या किया, दिसंबर 1808 में ही क्या किया, जो जोसेफ बोनापार्ट था उसको मार मुरा के भगा दिया। अब जब मार मुरा के भगा दिया तो नेपोलियन को बड़ा गुस्सा है। नेपोलियन दोबारा क्या किया, हमला किया किसके ऊपर, स्पेन के ऊपर, और दोबारा क्या किया, राजा को गद्दी पे बैठा दिया। पर हो ये रहा था कि स्पेन में अगर राजा विद्रोह करता या कुछ लोग विद्रोह करते तो नेपोलियन बोनापार्ट उनको मार देता। अब स्पेन की तो पूरी जनता ही विद्रोह कर रही थी, तो काफ़ी बड़ी संख्या में इसको क्या करनी पड़ी, वहाँ पर सेना लगानी पड़ी, बहुत ज़्यादा पैसा लगाना पड़ा और बहुत ज़्यादा किसका नुकसान हुआ, नेपोलियन का। और फिर भी ये जनता को कंट्रोल नहीं कर पाया क्योंकि जनता इससे डर नहीं रही थी। ये बार बार हमला करता, जनता बार बार विद्रोह करती, बार बार हमला करता, मतलब कहीं ना कहीं स्पेन के युद्ध में उलझ गया ये। इसलिए बोल बोला जाता है कि स्पेन नेपोलियन के लिए क्या बन गया था, नासूर बन गया था। इस नासूर बनने में एक घी, आग में घी का काम किसने किया, इंग्लैंड ने।
इंग्लैंड से बिल्कुल बन नहीं रही थी। किस वजह से? क्योंकि इंग्लैंड को ये हराने का प्रयास कर रहा था। महाद्वीपीय व्यवस्था भी इसने किसके विरुद्ध में लागू की थी? इंग्लैंड के विरुद्ध में। तो इंग्लैंड कहीं ना कहीं नेपोलियन के विरोध में तो था ही। तो उसने क्या किया, स्पेन की बराबर मदद की। और मदद क्या की, आर्थर वेलेजली और विलियम वेलेजली दो सेनापति के साथ बहुत बड़ी सेना भी भेज दी किसके विरुद्ध लड़ने के लिए, स्पेन के विरुद्ध, स्पेन के साथ नेपोलियन के विरुद्ध लड़ने के लिए। और जो पोप, जिसको कि इसने क्या किया था, डरा धमका के बाद में एक समझौता किया था, वो भी कहीं ना कहीं स्पेन की जनता के साथ हो गया था। यानी पूरा देश, इंग्लैंड की सेना और पोप का समर्थन, तो कहीं ना कहीं इतनी बड़ी पावर्स को या जन समुदाय के बहुमत को स्पेन में नेपोलियन हराने में क्या रहा, असमर्थ रहा। और बार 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 वही करते रहा, विद्रोह होते रहे। और स्पेन के लिए, स्पेन नेपोलियन के लिए क्या बन गया था, नासूर बन गया था। ये थी नेपोलियन की स्टोरी। इसमें दो चीज़ जो थे, महाद्वीपीय व्यवस्था और वियना कांग्रेस, ये दोनों मैंने पुराने वीडियोस में आपको समझा दिया था। महाद्वीपीय व्यवस्था वो व्यवस्था थी जो कि इंग्लैंड को घाटा देने के लिए, व्यापार में घाटा देने के लिए क्या किया था, नेपोलियन ने लागू की थी, ताकि उसको व्यापारिक घाटा हो, उसके पास कोई सामान नहीं ले और वो उसकी शरण में आ जाए या उसका आधिपत्य स्वीकार कर ले किसका, नेपोलियन के। हालांकि ये फेल हो गई, पूरी स्टोरी मैंने पुराने वीडियो में आपको समझाया। और वियना कांग्रेस क्या थी, नेपोलियन को फाइनली क्या किया, हरा के जब एल्बा द्वीप पर निर्वासित कर दिया गया था तो वियना कांग्रेस आयोजित की गई थी ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में, जिसमें इसने जो पूरे यूरोप में तहस नहस मचा दी थी उसको वापस व्यवस्थित करने के लिए, इसका भी मैंने वीडियो पुराने वीडियोज़ में बनाया है, अगर आवश्यकता पड़े तो आप देख लें। तो ये थी नेपोलियन बोनापार्टा की पूरी स्टोरी। अगले वाले वीडियो में हम इस पे आने वाले सारे क्वेश्चंस देख लेंगे, कुछ क्वेश्चंस के आंसर लिख के भी देखेंगे। अभी तक अगर वीडियो लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो आप तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए। Thank you so much.